यशो मती मैं आके नंद लाला अब वो स्वैम बताएंगे कि क्या शड़े अंत्र रचा है उन्होंने अब ना तो वह सुदेव बचेगा ना देव की बचेगी और ना ही बचेगा उनका आठमा पुत्र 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 तब तो हमें सुरक्षा और बढ़ा देनी चीनन है परहन तो यह सुदा को जब यह पता चलेगो कि हमने सुरक्षा बढ़ा दी क्योंकि उसके लल्ला पर आय संकट अपी ठलोना है क्योंकि कंज दस दिवस से कम आयू वाले बालकों की भत्या करवारो बुद्धी बल का प्रयोखी जे स्वामी शारीरिक बल की आवश्रक्ता नहीं मुझे ग्यान देने की कोई आवश्रक्ता नहीं यदि विश्नु को पता चल गया तो यदि आपने अपने बहन और बहनोई को बता दिया कि आपको उनके शर्य अंत्र के बारे में पता चल गया है तो ये सुझना विश्नु तक भी पहुँच जाए और वो सावधान हो जाएगा क्या यहीं चाहते हैं आप तो तुम क्या चाहते हो मैं जुक जाप हाथ पर हाथ धरकर बैठा रहूं और होने दूज़ो हो रहा है नहीं महाराज क्रोध में आकर देव की और वसुदेव को दंड मत दीजे अन्य थानन्द सतर्क हो जाएगा और उस अवतार को लेकर भाग जाएगा इस समय आपकी तलवार का लक्ष केवल और केवल वो बालक होना चाहिए अपने शत्रू पध्यान के इंद्रित कीजे महाराज उचत कहा महाराणी अब मुझे पता लगाना होगा कि वो बालक कोकुल में है भी या नहीं और उसके लिए करनी होगी मुझे एक उचित व्यक्ती की खोच तो उसे तो तो लल्ला को कुछ हो न जाये इस डर से अपनी सुद्वूत खो बेठेगी उन असांती से सोईगी ना का चुखाएगी लल्ला की चिंता में अपना सुख चैन सब गवादेगी और उससे भी महत्पून बाद तुझे है के उसे इतने बरसों बाद महिया बनने को सुख मिलो उसे जो परसनता मेली है उसे छोड दिन रात लल्ला की सुरक्सा में लग जायेगी एक मा से इस भै के कारण उसकी मंता चिंद जायेगी और जे मैं होने ना तुम पर तुम हमें सुरक्सा के लिए कुछ तो करनो पड़ेगो ना करेंगे ना भाईया भावन के चारों और प्रहरी बिठाएंगी कोकल के मुख्य द्वार पर भी असे इस बात का ध्धान रखेंगे के सुधा को कछो पतो ना चल आप तो पता चल गओ सब सुन लिए मैंने यह सुधा ना भाईया सही कहरो हैं सुरक्षा तो बढ़ानों ही पड़े की बहुत आवस्यक हो गओ है जी राम जाने संकत अभी पूर्णता टलो भी है की ना और हमें तो जे भी न पता कि उस पूंतना को भेजा किसने था सुनो जे हमारे लल्ला पर अब तनिक भी आजना आनों चाहिए वो पूतना स्वयम आई थी या उसे किसीने भेजो था उससे कोई अंतर ना पड़ता आप बस चारो और सुरक्षा बढ़ा दो कोई भी बाहरी व्यक्ति कोकुल में प्रवेश ना कर पाए भावन के ओर आते वे मार्क पर मुख्य द्वार से लेके प्रथम देरी तक बाहर गौसाला पर सब और यह सुधा जिन्ता ना करो अशब संभाल लोगा जानती हूँ अब बहाँ जाकर पंची और ओले से भाट करता हूँ ठीक है चांतिंग कि नुझे मन है कि मान तो ही ना है आप बस चारो और प्रहरी बठा दो जो हर चंड पहरा दे उनकी आज्या के बिना आकास में भी पंची परना फैला पाए बस कचु पतो ना है तो यह इत्ता घबरा रही अच्छा ही हुआ इसने ना सुना कि इस सब के पीछे कंस है नहीं तो राम जाने क्या होता इसका अब एक चंड के लिए भी बिना निगरानी के ना रहने दूंगी तुझे यह क्या हो गया मुए को फिरसे इतना घबरा रही है क्या सोच रहोगा चे यही ना कि इसकी मुए इसकी सुरक्चा भी ना कर पाई अरे यह सुता ऐसा कचु ना सूच रहा हमारा लल्दा देखो कैसे टुको टुको निहार रहा तूंगो वही तुम्हें कह रहा था बाबा हुआ! हुआ हुआ हेह! हाहा! तक क्यों हासर हो एजे? ऐसा क्या देख लिया लल्ला? है? चे! पता है लल्ला क्या कह रहो है? लल्ला कह रहो है के हमें भगवान नारायन में सदेख भी स्वास रखनो चाहिए हाँ हाँ बड़े हासी आ रहे है तुझे? क्यों रहे? एपपी प्रसनता का कोई न कोई कारन तो अवस्य होगा? बता लल्ला, बता अपनी मैया को ना बताएगा? बताएगा? कर रहे हो चंद्र शमा कीजिएगा प्रभू मैंने आपके ध्यान में बाधा डाल दी श्री विश्नु अवतार के बाल सरूप की किलकारियां सुनकर उचसे राहा ही नहीं गया इसलिए मैं बार बार जुपकर उनकी एक जलक पाने की चेश्टा कर रहा था क्या इतनी अध्वुत हैं उनकी मुस्कुराहट उनकी मुस्कुराहट तो चंद्रेव की आवास है भी अधीक है और रूप तो ऐसा प्रभू क्योंने कितना भी देखें ना आखें ठकेंगी और ना ही मन तुमने कब देखा उनके शश्टी पूजन पर प्रभू और आप आपको ये सुभाग्य मिला या नहीं मैं तो उनकी बेहन हूँ प्रभू मैंने देवी योगमाया के अफ्तार रूप में उन्हें गोदी में खिलाया भी है वो कैसे है देवी क्या मेरे प्रभू श्री राम के समान है वो समान है फिर भी भिन है प्रभू श्री राम ने दिन में जनम लिया था श्री कृष्ण ने मध्यारात्री में लिया श्री राम की आखों में सत्य की शीतलता थी श्री कृष्ण की आखों में न्याय की अगनी है श्री राम की मुस्कुराहट शान्ती की परिचायक थी श्री क्रिष्न की मुस्कुराहट आशा की संचारक है मुझे उनसे मिलना ही होगा उनकी मधुर मुस्कुराहट का आनंद लेना होगा मुझे चाहे जो हो जाए उफटते ही जाओंगा उनसे मिलने लल्ला कहें तो मेरा उफ़ास तो ना उड़ारो है लोग कर लो बात मैं उफ़ास क्यों करूंगा मैया मैं तो खिल खिल आ रहा हूँ क्योंकि अब वो मुझे से मिलने आने वाली है आपको बड़ा अनंद ना रो है इसके उफ़ास उड़ाने पर लल्ला देख अपनी मैया को उफ़ास मत उड़ा सोजा सच तेरी मैया सदैब तेरी रक्षा करेगी किसी का भी बुरा साया तेरे परना पढ़ने देगी जहे चो हो जाए अब मुझे चलना होगा तेवी रभू वहां जाकर कुछ लाब नहीं होगा कल ही पुतना ने आक्रमन किया है मैं जानती हूं यह शुदा को वह पहले ही बहुत अधिक चिंतित रहती थी निल्मनी को लेकर और कल के इतने बड़े संकट के बात तो वो किसी की छाया तक नहीं पढ़ने देगी अपने पुत्रपर तो फिर कुछ दिन रुखना ही उत्तम होगा पुपर भोला बंसी यह का चल रहो है भावी जी पहरा दे रहा है जी हाँ ऐसे दोगे पहरा ऐसे ना तो पीट सीधी ना ही दृष्टी सतर ऐसे पहरा दोगे यह फोदा जी लल्ला कैसा है हम सब उसी को कि लाने आया है हाँ भावी ना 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 अभी उठो ही ना है आप सब का ला जाओ हाँ गिंदो अरे सूरो है लल्ला जाओ हाँ बोला बंसी अब आज ना लल्ला ने पीला वस्तर पहनो है और पीले वस्तर में दृष्टी बहुत सीगर लग जातो है कला जईयो हाँ नंद लाल से भेट को तर से उन में सब के प्राण बसे पर सतर्क और चिंतित मैयां किसी को लल्ला से मिलने न दे आज मत रोको प्रिया ऐसे तो वो कभी मिलवाएंगी नहीं अपने लल्ला से पांच दिन पांच यूगों के समान बीते हैं आज बारा दिन के हो गए होंगे प्राण आज जाने तो पारवती मैं जानता हूँ देवी इसलिए मैं जाओंगा अपने विशेश जंगम देव स्वरूप में जंगम देव स्वरूप तो बड़ा ही तुल्लब है नित्य प्रते दिन आ जातो है तुझसे कोई न कोई मिलने अब तो कारण भी कम पढ़गों है लल्ला क्या कहों उन्हें पर तु चिंटा ना कर लल्ला मैंने भी बोल दो है मेरा लल्ला अभी तयान है पार्वती मैया सही कह रही थी महादेव मुझसे मिलने के लिए बड़े पापड़ बेलने पढ़ेंगे भले ही आप किसी भी स्वरूप में क्यों ना आओ आपकी चिंटा है कारण है देवी मेरे जंगम देव स्वरूप को देखकर मैया मना कर ही नहीं पाएंगे मेरी शुबकामनाया आपके साथ है प्रभू बस दर्शन मिल जाएं तो लोटते समय यशोदा मैया के हाथ का माखन अवश्य ले आएगा मेरी लिन कित्ता सुन्दर लग रहा है जे पोसाग कुछ पे है निलवडी ये हुई ना बात नई पोसाग में और भी अधिकानन दाएगा मैया क्योंकि आज बहुत विशेश दिन है आज मेरे सखा, मेरे भोले शंकर, मेरे महादेव आने वाले है मुझसे मिलने एशे प्रसन्न हो रहा हैं जैसे कोई संपुदा मिलने वालो है है रहे मिलने वाली है मैया बस आप उन्हें मिलने दे ना अपने प्रभु से मिलने आया हूँ मैं आपके द्वारे आया हूँ मैं आपको मिलने आया हूँ मैं राम को लखने आया हूँ हर्ष से पूला ना समाऊंगा, मैं तर्शन पाकर जाऊंगा, उल्लास के अश्रू वहाऊंगा, मैं भजन प्रभू के गाऊंगा, मैं भजन प्रभू के गाऊंगा, चमा करो बाबा, बाबा आप भीतर नहीं जा सकते, अरे राम, अरे राम, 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 हरे हरे, हमें इस पस्ट आदे से बाबा, हम बिना अनमती के किसी को अंदर ना जाने देंगे, नहीं तो बाबा, हमें लेने के देने पड़ जाएंगे, मैया यशोदा, दुआर पर जोगी आया है, छोली भर दो मैया, चिंता की कोई बात नहीं है, मैया, ये तो मेरे सखा है, मेरे शिव, रखता है कोई जोगी बाबाओं है, मैं दान दे कर आई, नल्ला, पर दान में दोगी क्या मैया, उन्हें तो मेरे साथ भेड़ चाहिए, अरे राम, अरे राम, अरे राम, अरे राम, इस जोगी की जोड़ी पुकार रही है, मैया, इसे भर दो, आप तो स्वयम ही इतने सम्रद्ध लग रहे हो बाबा मैं आपकी जोली कौन से वस्तों से वरूँ अर्ष से उल्लाश से प्रसन्नता से रमोज से कुछ देर के लिए अपने नल्ला को मेरी गोदी में खेलने तो मैया मैं भी आपकी गोद में आने के लिए आतुर हूँ सक्खा कृपा करो मैया अब इस जोगी से और परतीक्षा मत कराओ ना जे तो मैं ना कर सकती पर क्यों मैया मैं बहुत दूर से मिलने आये हुआ आपके लल्ला से बाबा जो संभवी ना है वो मती मांगो आप और जो चाहिए सब मिलेगो ये ये चावल ले ना जोली राइए मैया मेरी जोली तो अब भी नहीं परेए मैं अभी आई बाबा पारवती ने कहा था बहुत मनाना पड़ेगा ये तो असानी से मान दे यही तो विशेषता है इस जंगम देव सवरूप की हाँ हाँ भीतर नहीं जा रहा हमें मैया अपने लल्ला को लेने गई है अब इतनी परतीक्षा की है तो कुछण और सही उसको रा क्या रहे हो ये शो मती अपने नंद लाल को लेने गई है अभी आती हो लो आ गए लो बाबा ले लीजे बहुतिक वस्तों से मन की जोली नहीं भरती मैया ये तो आपके लल्ला के दर्शन से ही भरेगी बस एक बार दर्शन करने दीजिये कुछ शण के लिए रुको लो कर लो बात भोले ना देखो बाबा जो दे रहे हूँ उससे आप स्विकार करो मेरा लल्ला अभी बहुत नन्धा है आपकी जे भेसबूसा से भेबीत हो जाएगो आप मुझे छमा करो बाबा आप जाओ अपने जंगम देश्वरूप पर बहुत विश्वास्थाना आपको सखा पर आप देवों के देव महादेव हैं तो मेरी मैया भी कुछ कम नहीं है पर मैया मैं तो आपके लल्ला को आशिरवात देने आया हूँ यादवकुल के सभी बच्चों को में दूद पिलाते हैं ताकि उनको मेरे समान, तीरगायू और उत्तन स्वास्त का वरदान मिल पाएं कुछ दिन पूर भी एक स्त्री आई थी, आसरवात देने, राच्छा से निकली वो अब क्या करोगे सखा, कैसे मिलोगे मुझसे ना, अब मैं अपने लल्ला को और संकट में ना डाल सकती महा विशैले, शेशनाग की शैया पर विश्राम करने वाले महा घातक सर्बों को एक सास में निकलने वाले, गरूर की सवारी करने वाले उरे संसार की रक्षा करने वाले पर कैसा संकट मिया क्या कर रहे हो सका, मेरा बेड मर्द खोलो चे किसकी चर्चा कर रहे हो, शिरी नारायन की शिरी नारायन की पर क्यों बात मेरे लल्ला की चल रही है और आप कहां श्री नारायन पर चले गए आप बहुत बिचितर बाते कर रहे हो बाबा अब तो बिल्कुल ना मिलने दूंगे अपने लल्ला से बस एक बार महिया बाबा मैंने कही ना ना का अर्थ ना आप सच्ची में बहुत भोले हो भोले शंकर महिया को मनाना भी नहीं आता आपको बस महिया बहुत होई आपकी हट अब आप इस जोगी की हट देखोगी अब मैं तब तक यहां से नहीं जाऊंगा जब तक आपके लल्ला को जी भरकर निहार नहीं लेता मैं यहीं आपके द्वार पर बैठ जाऊंगा मैया हाँ बाबा बैठ जाऊ जित्ता समय मन करें उत्ते समय तक बैठो आप किन्तु मेरे लल्ला को ना देख पाओगे मैया आप मुझे पैचानती नहीं है मैं दस सहस्त्र वर्षों तक समाधी में बैठ सकता हूँ जब आपका लल्ला बड़ा हो जाएगा उस पर आपका कोई अंकुष नहीं रहेगा तब मिलनूगा उससे पर बिना मिले लोटनूगा नहीं सखा इतना असार नहीं है मेरी मैया से जीट पाना आप दस सहस्त्र वर्षों तक बैठ सकते हूँ तो मैं भी बीस सहस्त्र वर्षों तक जे द्वार बंद रख सकती हूँ पीछे का द्वार खोल दूँगी मेरा लल्ला खेलने जाएगो आ जाएगो किन्तु आप से ना मिलने दूँगी आप होंगे बड़ी हटी किन्तु मैं भी मैया हूँ एक मैया के हट को पहचानते तो जे ऐसी चुनोती ना देते आप लो कर लो बात अब क्या करोगे भूले नाथ तो अब यही निश्चित हुआ मैं तब तक यहां से महीं अटूँगा जब तक आपके पुत्र से भेट नहीं कर लेता मैं तब तक यहां से महीं अटूँगा जब तक आपके पुत्र से भेट नहीं कर लेता संकल्प के बड़े पक्या है जे बाबा इमवाजी की हट देखो अब जोगी बोले द्वारे आसन जमा करू तप बंबं भोले द्वारे आसन जमा करू तप बंबं भोले रभू बड़ी डिड़निस चाई है आपकी मैया राम मिलने दोना मैया संकेत को समझो मैया मैं भी उनसे भेट के लिए आकुल हूँ जे बाबा ने तो अति ही कर दी मैया मान गई एक और मेरी सुरक्षा को ततपर मैया है तो दूसरी और है मेरी दर्शन को उताब ले महदेव ऐसे ही कोई भी मिलने चला आएगो तो क्या तेरी मैया मिलने देगी ओ दर्शन ना जे तो तुझे गोद में उठाना चाते है लल्ला नहीं तो मैं भी उनकी गोद में जाना चाता हूँ मैया अब मान जाओ ना कृपा कर दो ना महादेव पर कबसे प्रतीक्षा कर रहे है प्रभू प्राओ राओ हे नारायव मम्ता और सुरक्षा के भाव के सामने गृपा का भाव हार रहा है मुझे भैय की मैया आपके दर्शन करवाने की दया मुझे पर नहीं करेंगी अब आप ही कुछ कीजिए प्रभू मरा ही अपनी मैया का मैया अब तो बहुत देर हो गई अब तो अपनी हट छोड़ दो ना नहीं तो मेरे पास बस एक ही उपाय बचेगा क्या हुआ लाला क्या हुआ ये शुदा निल्मणी रो क्यों रहा है पता ना जिज्जी कहीं से भूख तो ना लगी लगता है मेरी तरह आप भी मुझसे भेट के लिए व्याकुल है नाराय सोजा लल्ला मेरा प्यारा लल्ला प्यारा लल्ला सोजा लल्ला क्या होगा हुआ जिदिक जिदिक घोड़ा घोड़ा सोजा लल्ला जिज्जी इसको क्या होगा है लल्ला? तील मनीव, चुप हो जा, चुप हो जा या हुआ या सुदा, यो लल्ला क्यो रो हो रहो है? देखो ना जी, जे चुप ही ना हो रहो है लाओ, मुझे दो क्या हुआ मेरे लल्ला को? मैं इसे तनिक बाहर भ्रह्मन कराकर लातो ना ना, बाहर ना अरे पर हो सकता है ना लल्ला का मन हो बाहर भ्रह्मन करने का जे लल्ला ने बताओ आपको, हाँ मैंने कही ना, बाहर ना घुमाना पालना उच्छा वाली भूल फिर से ना दोरा सकती मैं कौन्ची भूल नन भाईया लगता है आपने बाहर उन जोगी बाबा को नहीं देखा है कौन है ये बाबा? अरे ये बहुत हटी बाबा है इनकी कही न मानी तो हट ठान के द्वार के आगे बैठ गए है नव, नव, नव हो सकता है नेल मनी इनहीं के कारण रो रहा हो जे क्या कह रहे हो जीची? नन्धे बालक इश्वर्स पर उप होते हैं इन बाबा की इच्छा पूरी ना करके हम इने दुखी कर रहे हैं हो सकता है नेल मनी उनहीं के दुख से दुखी हो रहा हो जी कैसे संभव है जी जी यह सोधा गोकुल का राजकुमार है जी गोकुल के होने वाले राजा से मिलने की इच्छा लेकर आने वाले लोगों को हम कैसे रोख सकते हैं भला तेखो जी सोचना भी मत इन बाबाने मुझे चुनोती दियो हैं मैं इंसे हार न सकती हरे जी को चुनोती की बात है के है सुधा तुमारे इस हट के कारण क्या संदेज आएगो गोकुल में हरे मैं गोप नरेस हूँ अपने प्रजा की इच्छा का सम्मान करना मेरा कर्तव यह और जे बाबा भी राक्षस निकले तो इत्ती सिग्र भूल गए क्या हुआ था हमारे लल्ला के साथ राव राव रण भर के लिए देखो है बाबा को परमन को एक अलग सी सांती का अनभाव हो रहा है अवस्य ही कोई सिद्ध बाबा है जे राव देखो कैसे राम नाम का जब कर रहे कोई राक्षस रसा करेगो भला राव बस यह नहीं हो गयो अब इस विशा में कोई बात ना होगी अरे यशुताव मैं समझ सकती हूँ तुम अपने पुत्र की सुरक्षा कर रही हो पर ये भी तो हो सकता है कि वो बाबा सत्य में दिव्व हो अच्छा सुनो यदि उनके अशिर्वा से निल्मनी चुप हो जाता है तो ही देना तुम उसे उनके गोद में ठीक है चुप लगा पाबा पाबा पुम आमा इप अपलní Sicko पुम आमा स्षिवाई पुम आमा स्षिह री प्रव कर है कर दो बेट की मंगल बेला आई द्वार के पीछे अशोदा माई दन्य भाग हुए शिद जी के नील मरी की जलक जो पाई रूप अलोकिक इतना प्रभू का सबका ही मन बोहले मुख से भाजन हरी ते ता के बोले दर्शन करने आये बोले जोगी वाले पेहन के चोले दर्शन करने आये बोले नील मनी को कोद में भरके त्रिप्त हुए प्रभू सखा से मिलके भाव अनन्त जो पुड़े मन में नैनों से अश्रू बनके चलके स्रिष्टी ने भी इंद्र धनुष के सत रंगी रंग घोले मुख से भोजन हरी के बोले दर्शन करने आये बोले जोगी वाले पहन के चोले दर्शन करने आये बोले कितने लंबे समय से आपके धर्शन के प्रतिक्षा कर रहा हूं प्रभू सदयल से आपका अनुसरन किया है मैंने सत्य तो यह है कि संसार में आपका सबसे बड़ा भक्त मैं हूं प्रगू और मैं हूं अपने भक्तों का दास समस संसार के लिए इश्वर हूंगा पर अपने भक्तों की इच्छा को पूर्ण करने के लिए मैं बाद्दे हूं सका है जिस प्रकार आप देवों के देव हैं, उसी प्रकार मैं आपने भक्तों का भक्त हूँ तभी तो विश्णु ही शिव है और शिव ही विश्णु है और शिधी विशु ऋए नुती होansas शिभाय विश्वाइ विश्नवे जो पाई यृ पाई विश्नवे सिव्रस्त अरिधम व्रस्त अरिधम शिवाओ बाबा आप जैसे टक्टकी लगाकर देख रहे हो मेरे लल्ला को दृष्टी लग जाएगी जिसकी दृष्टी उतारने वाली ऐसी मईया हो उसे किसी की दृष्टी कैसे लग सकती है भला लीजे सभाली अपने लल्ला को शमा करना बाबा आपको बहुत कस्ते हो शमा का कोई कारण नहीं है आप तो बस मईया होने का धर्म निफा रही थी नील मड़ी धन्य किसे आप जैसी मईया मिले सत्यवचन सखा सत्यवचन मैं बहुत प्रसन्न हूँ कि मेरे छोटे सिमित्र को मा की वो ममता मिली है जिसके लिए सदैव सितरस्ता था ना ना सखा क्या कर रहे हो बेद कोलने के पीछे क्यों पड़े हो आप जैसे मा तरपती है अपने पुत्र के सने के लिए वैसे ही एक पुत्र भी तरस्ता है अपनी मा की ममता के लिए फिर चाहे वो कोई साधारन बालक हो या स्वयम नारायन का अवतार बाबा आप कित्ती अच्छी बात कह रहे हो तेरे ते प्रसंद नोगा आपके लिए कचो लाओ बस दर्शन मिल जाए तो लोटते समय यशोदा मैया के हाथ का माखन अवश्य लियाए गमरी लिए बस आपके शुब हातों से बने माखन की मटकी दे दीजी मैया मेरा सारा संसार उसी में समा जाएगा अवश्य अवे लाई लोजी अवे जे लीजे बाबा आप सब परसंद रहें स्वस्त रहें दिरगाई हो हों यशस्वी हों आपके घर पर धन धान्य सुक सम्रिद्धी आश्वर्य और वैभव ऐसे वरसे जैसे सावन के मेग हरे राम, हरे राम, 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 कालोग, मैं प excuse me... है सान्वी कार ऐसक्ट होיח फिर आपने... यह भी आपने... ुऑन है कर दूनाओ कर दूनाओ कि लुटनाओ कि अन्हों ओड़ाएई रओ रचिए दिवक अ लेता है जुटनाओ, मुटनाओ कि युटनाओ लिगारा है, याया विवक लड़ाएफ ले मिर दो खिलाएफिक। कर दो कर दो मिलाये अपने आराध्यों के अवतार से प्रभू तो माखन कहा है अपने सखा को मिलकर मैं इतना उत्साइब था कि कब सब खा गया पता ही नहीं चला अद्बुत है मेरे प्रभू और अद्बुत है उनकी मैया वैसे एक तरस से वो मेरी भी मैया है योग माया की मैया उनके हाथ से बना हुआ इतना समाखन भी मेरे लिए परियापत है जैसी मैया वैसी ही उनकी पुत्री उतनी भावुक उतनी शक्तिशल तबी तो जो समस्त संसार की रक्षक हैं वो उनकी रक्षा करती है कोई उसकी रक्षा नहीं कर सकता यदि वो गोकूल में ही है तो लगता है जो कार्य पूत्ता नहीं कर पाई वो कार्य पूरा करने के लिए स्वामी ने किसी युद्धा को खोज लिया है इतना आओ इनकी बुद्धी इतनी तीवर है जो कठिन से कठिन पहेली को भी अद्भुच सुक्षमता से अध्ययन करके सुलजा दे जिनकी बुद्धी की विशेषता तमस्त जगत में उनका नाम और उनकी पहचान बन गई है वो है ये सुक्षम बुद्धी श्रीधर महराज गंस को सुक्षम बुद्धी श्रीधर का साधर प्रणाम ये पता लगाने के लिए कि विश्णू का अवतार सच में गुकुल में है या नहीं मैं इन्हें गुकुल भेज रहा हूँ महराज गंस ऐसा प्रतीत होता है कि आपके मित्र सुक्षम बुद्धी श्रीधर को यहाँ देखकर आपकी रानियों को प्रसन्नता नहीं हुई ये ये करेंगे आपकी शत्रु का सामना प्रिद्ध दुर्बल जो ठीक से खड़े हो पानी में भी सक्षम नहीं सक्षमता चाल में होनी चाहिए या बुद्धी में अपने पती के मित्र का अपमान अपने ही पती के समक्ष इसका अर्थ ये है कि आप अपने पती के निर्ने का सम्मान नहीं करती हैं और उसका ये भी अर्थ है कि आप अपने पती का ही सम्मान नहीं करती है वैसे मैं इनके विशे में चिंतित नहीं हूँ महाराज मेरी शंका तो उनके विशे में है उनमें कुछ तो विचित्र है रहस्यमाई है आपकी दूसरी रानी शोक्ष्म गुद्धी ये मत खुलिये ये आपकी महाराणिया है कैसे भूल सकता हूँ महाराज वैसे इसमें इनका कोई दोस है भी नहीं दोस तो है इस बुझे हुए दीप दंड का इसके बुझे होने के कारण ही यहां चारो और अंदकार है और इसी अंदकार के कारण इन्हें मेरा सत्य ठीक से दिखाई नहीं दिया अन्यता श्रीधर के गुण को यवश्य पहचान लेती है ना महरान राजसी भोज की मधुर सुगन आपके लिए विशेश पकवान बनवाया है श्रीधर तो चले महरान पहले भोजन फिर वचन देख रो है नन्ना रोईनी जिजी ने कैसी कला सिखाई है मुझे देख रहे है मेरे लिए कुछ बना रही हूँ क्या जो मन मैं बोलते हो लल्ला क्या सोचेगो ये आपके लिए ना है मेरे नील मडिं के लिए है हाँ हाँ लल्ला आज अब लल्ला सदैब मेरे साथ रहेगो जो देखाँ अब मैं घर के कारे भी कर पाऊंगी और इसके उपेक्सा भी ना होगी हाँ लल्ला अद्बूत मैया ये हुई ना बात अनन्द आ रहा है मैं ये हुई आनन्द आ रहा है मैं ये हुई सुक्ष्म बुद्धी को भोजा नतीप रहे है अनन्द आ गया प्रभू अब आदेश करें आप तुम्हें गोकुल जाना है सुक्ष्म बुद्धी तहां जाके ये पता लगाना है कि नंद के घर में जो बालक है वो सच में विश्णों का ही अव्तार है या नहीं पद्धा क्या लगाना प्रभू उसके प्राण ही लेलू ये सुदा ये सुदा बस करो लागो चक्कर आ जाएंगे जी बात तो है बेकारी डोग दिया पिता जी मैया कितनी प्रसंद थी ये सुदा जे जूला ठीक तो रहेगो ना लल्ला के लिए सधैव निकट रहने के कारण कहीं लल्ला तुमारा आदी ना हो जाए हां तो अच्छा ही तो है कहीं आपको जलन तो ना हो रही कि लल्ला मेरे अधिक निकट आ जाएगो ना मुझे जलन ना हो रही पर पर क्या ये सुदा मन बना चुकी है अब जूला जूला के ही मानेगी बताओ ओहो फिर से जगड़ा कुछ करना पड़ेगा अरे क्या लल्ला को नीन आ रही है हाथो देख क्या रही हो सहाइता करो इससे सुलाने में हां लाओ तूने हमारा जीवन बडल दियो है लल्ला पस अब आते दिन ऐसे ही बीते तेरे साथ हसते मुस्कुराते आनंद से पर कल तो वो अतीब उद्धिमान आने वाला है बाबा हमें जाने दिशे हमें जाने दिशे बाइ हम लोग यहां नंदलाल के केवल दर्शन ही तो करने आये क्यों भाई हो मूर्ख कहीं के क्यों आये रहा घर अन्ततह पहुंच ही गए अरे मूर्खो मार क्यों रोक रहे हो हजाओ वर ना भाश्म कर दूआ तुए हमें रोक रहे हो अरे जानते भी हो कौन है हम नहीं जानते और जानने की आबसकता भी क्या है और जान भी लें तब भी हम आपको भीतर ना जाने देंगे बुका है ना आदेस नहीं है इसलिए महाराज आपस निवेदन है जई करते हैं तुम जानते भी हो किसका अपमान कर रहे हो मूर्को उद्धी बेस्ट हो गई है तुमारी तुमारी पुझ्य पुजारी जिनके जिनके आराजना उनके पिता श्री भारुगिरी उनकी महातराजी पजमावची जी करती है उन श्रीदर महाराज का खोरफमान क्या है तुम दोनों ने घोरफमान यह सोधा तुम जानती है ना किन्तु लगतो है जे मेरे माबाबा को जानते हैं मेरे माएके के ओर से आये है जे सृदर महाराज अरे मेरी बोली मैया धोंगी महराज है ये असुर है जो भी हो जाओ चलो अरे किन तू अरे बोलने दो इने बेटी असोदा हम सिधर महराज आपके माता पिता के करीबी परिचित हैं हम तो तुम्हारे पुत्र के दर्शन करने आये थे और हाँ ये अखंड पुजा का प्रसाद भी दे रहा था कई पखवारों से मैं ये पुजा कर रहा था तुम्हारे पुत्र के स्वस्त जन्म के लिए ये प्रसाद मुझे दे दिजी यही प्रसाद दे दिया तो ये यहीं से भेज देगा मुझे बुद्धी लगाओ सुक्ष्म बुद्धी इससे पूरू की खेल बिगड़ जाए शीग्र ही कोई उपाए निकालो ये आपका ही कश्च कर रहें श्रीमान हम आध्याप आपको जादा अधिक हमें धक्का किसने दिया है धक्का आरे हमने कचुनी कारो आपको जादा अधिक चोड़तल तो ना लगी भाईया आपने भी तर ले चलने सुथा मर गया जो आक्या तुम कुकुलवासियों को भी ना देती वो इन्हें दे रही हो जे बात तो है ऐसे कैसे आने दो होना है मर गया इन्हें चोट लगी है सहता तो करनी चाहिए अभी तर आने दो ना आप सुथा कल वो जोगी बाबा को तो भी तर आने दिया था ना अब ये भोले भाले बुढ़े बाबा मेरे माईके की ओर से आये हैं तो बड़ी समस्या हो रही आपको कोई बात ने बिटिया समस्या है तो फिर कभी आ जाए जाए रुख जाओ बाबा जब तक आपका स्वास ठीक ना हो जातो है कहीं न जारो आप बीतर आज़े याँ जाओ बैजजी को लेके आओ उन्हें काओ सिग्रका करें जाओ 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 आओ बाबा भगवान तुमारा भड़ा करें बिटिया सदा सुखी रहो बोला चाचा सबसे कड़वी औशिती दिलवाना इन है तू प्रभू मर गया जैसे बैजजी ने उस्ती दे देते हैं आप इनके लिए बैल गाड़ी मंगवा लीजी लगता है एक बार फिर से अपनी सूख्ष बुद्धी का प्रयोग करना पड़ेगा मुझे फिर नया ढोंग करेंगे ढोंगी महराज मुझे तो कोई चोट ना दिखाई दे रही है अरे भीतर की चोट है बाहर से कैसे दिखेगी पर कोई चिन तो होना चाहिए ना चिन नहीं दिखाई दे रहा अरे तुम्हारी विद्ध्या पून भी हुई है या भी शीक्षा दीक्षा चल ही रही है भीतर की चोट का चिन भीतर होगा या बाहर होगा मुझे देखू मैं पीडा से करा रहा हूँ मुझसे तो हिला भी नहीं जा रहा तब तो जब तक पीडा पूरी तरह से ठीक ना हो जाती नित्य जाज करनी पड़ेगी हाँ यही पर चाहिए था वैड़ जी रुखने का बहाना आप चिन्ता मती करो मेरे पास एक राम बान उस्दी है जो चुटकी बजाते ही सारी पीडा दूर कर देगी ये लिजे दुपहर को भोजन के बादी ने दे देना राम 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 वो बालक कहा है जिसके बारे में महराज कंस ने बताया था में पासी के अथितिग्रह में इनके रहने को परबंद करके आतू अरे श्रीमान सुनिये अरे सुनिये तो सही, अरे हमसे तो तिलवर हिला नहीं जाना, पास के अधिति ग्रह तक कैसे जाएंगे हम, डया करके, मुझे घर के किसी कोने में पड़ा रहने दू, मैं आप लोगों पर बोज नहीं बनना चाहता हूँ, आये, अरे, बोज की कोई बात ही ना है महराज, अरे बन पड़ेगा मैं यहां से चला जाओंगा, आया, मा, ना बाबा, कहीं जाने क्या वसकता ना है, आप तो यहीं विश्राम करो, मैं आपके लिए गरम-गरम खिचडी बनाती हूँ, और सदी के साथ सुपाच्य होगी, खिचडी नहीं यशोदा रानी, तुम्हारे पुत्र के प्राण चाहिए मुझे, यह सुधा, जब तक तुम खिचडी बना रही हो, दल्ला को मैं संभाल लेते हूँ, लाओ, पर तुम्हें काम करने मैं समस्या ला हूँ नहीं, अरे, इसी कारून तुम बनाऊ नहीं जी छूला, तुम्हें शमा करना बाबा, अगली बार आउंगा आपके पास और ढोंगी महराज आप, आप तो प्रतीक शाही करो भी इनके बालक तक पहुँचना आसान नहीं लग रहा है किन्तु ये सूक्ष्म बुत्ती श्रीधर हार मानने वालों में से नहीं है इस अवतार का सत्य तो मैं जान कर रहूंगा तुझे पतो है तेरी माईया क्या कर रही है अत्य थी आये हैं घर पे, उनके लिए खिचली बना रही है तेरी माईया माईया, देखो ढोंगी बाबा क्या हुआ? तुझे भी खानी है खिचली? है ना? ना दे सकती लल्ला पेरा अन्न प्रासन ना हुआ है अभी है ना? है ना? अब तो इन्हे सीख देनी ही पड़ेगी अब असे मुशक ने कचो गिराओ है अब तो बिल्ली रखनो ही पड़ेगी लल्ला कल सवेरे सबसे पहले बंसी बोला से जाड़ो पोचा लगवाऊंगी तेरे आसपास एक भी मुशक ना बटकनो चाहिए हाने को अरे माईया इस मुशक के लिए तो मैं ही पर्याप थू किचिडी तो पगव लल्ला महराज को खिलाए पर वो तो खाने की अवस्था में ही नहीं है माईया बाबा बोला बंसी अरे ये महराज कहा गए उन्हें भाहर जाते तो ना देखो भावी यहीं कहीं होंगे तो देखो महराज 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 बोला तुम बीतर देख लो हम बाहर देख लेते हैं महराज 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 भावी यह हुआ जी क्या होगा यह बाबा यहां क्या कर रहो थे लग तो है भावी मूर्चित हो गई है अरे तु जल छिलको पंसी जल लो बाबा छिलको पान छिलको महराज ओ महराज आके खोलो क्या हरी चोट लगी है इतने से जल से नहीं उठेंगे यह अरे अच्छे से जल छिलको हाँ उड़गे महराज बाबा अब ठीको बाबा चे क्या होगा गाल पर भी लगो क्या किसने महरा बुझे इसने जो भी हो प्रतिशोद तो अवश्चे लूँगा मैं प्रतिशोद बाद में लेना महराज पहले खड़े तो हो जाओ ठीक से